Hello everyone, welcome to my channel Aao Dekhe Jane. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज का हमारा टॉपिक है लघु और कुटीर उद्योग पर निबंध। लघु उद्योग और कुटीर उद्योग दोनों को एक ही समझा जाता है। यह ऐसे उद्योग होते हैं जिन्हें हम आसानी से अपने घर से ही प्रारंभ कर सकते हैं या फिर किसी छोटे मोटे रूम को किराए पर ले करके भी कुटीर उद्योगों को प्रारंभ कर सकते हैं। कुटीर उद्योग की खासियत यह होती है कि यह बहुत ही कम लागत में चालू हो जाते हैं। इसलिए अगर आपके पास थोड़े बहुत पैसे भी हैं तो आप कुटीर उद्योग प्रारंभ कर सकते हैं। और अगर आपके पास उद्योग में लगने लायक पैसे नहीं हैं तो आप भारतीय सरकार के द्वारा दी जाने वाली विभिन्न प्रकार की आर्थिक सहायता वाली योजना में आवेदन कर सकते हैं और योजना का लाभार्थी बन करके प्राप्त हुए पैसे का इस्तेमाल आप लघु उद्योग को चालू करने के लिए कर सकते हैं तथा तैयार सामान को मार्केट में बेच करके अपनी कमाई कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बना सकते हैं। सरकार के द्वारा कुटीर उद्योग को चालू करने के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाएँ चलाई जा रही हैं। आप उन योजनाओं का लाभ ले करके कुटीर उद्योग चालू कर सकते हैं। कुटीर उद्योग के अंतर्गत आप पशुपालन का काम कर सकते हैं। इसके अलावा चटाई बनाने का काम, मिट्टी के खिलौने बनाने का काम, टेस्टी बनाने का काम, सूप बनाने का काम, मोमबत्ती बनाने का काम, अगरबत्ती बनाने का काम कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपके मन में अन्य कोई कुटीर उद्योग का आइडिया है तो आप उस पर भी अमल कर सकते हैं। कुटीर उद्योग के अंतर्गत आप मछली पालन भी कर सकते हैं, कीट पालन कर सकते हैं और अपनी कमाई को अधिक से अधिक बढ़ा सकते हैं। हमारे देश में सबसे ज़्यादा कुटीर उद्योग भारत के ग्रामीण इलाकों में ही शुरू किए जाते हैं, क्योंकि भारत के ग्रामीण इलाकों में बेरोज़गारी की दर काफ़ी अधिक होती है। साथ ही उद्योग न होने की वजह से लोगों के पास रोज़गार नहीं होता है। ऐसी अवस्था में लोग कुटीर उद्योग के द्वारा खुद ही रोज़गार पैदा करते हैं, साथ ही समूह में शामिल अन्य लोगों को भी रोज़गार देते हैं। इस प्रकार से भारत के ग्रामीण इलाकों में कुटीर उद्योग रोज़गार प्राप्त करने का एक बहुत बड़ा ही साधन है, साथ ही बेरोज़गारी दूर करने का भी ज़रिया है।
कुटीर उद्योगों के तहत शुरू किए गए आज कई उद्योग भारत के अलावा विदेशों में भी जाने लगे हैं। लिज्जत पापड़ जैसा कुटीर उद्योग आज भारत में एक ब्रांड बन चुका है। इसके अलावा भी अन्य कई कुटीर उद्योग हैं जिनके द्वारा बनाए जाने वाले सामान की डिमांड विदेशों तक हो रही है। अब कुटीर उद्योग स्मार्ट भी हो गए हैं क्योंकि कुटीर उद्योग के अंतर्गत जो सामान तैयार हो रहे हैं, उन्हें लोकल मार्केट के अलावा दूसरे राज्यों में और दूसरे देशों में तो भेजा ही जा रहा है। साथ ही उन्हें ऑनलाइन भी अमेज़न और फ्लिपकार्ट वेबसाइट पर उपलब्ध कराया दिया गया है, जिसकी वजह से कुटीर उद्योग शुरू करने वाले लोगों को काफ़ी अधिक फ़ायदा हो रहा है। क्योंकि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आने की वजह से उन्हें देश भर के अलग अलग इलाकों से ऑर्डर की प्राप्ति हो रही है, जिससे उनके सामान की खपत अधिक हो रही है और उन्हें ज़्यादा मुनाफ़ा भी प्राप्त हो रहा है। धन्यवाद।